तो हे गाइस, आज बात करने वाले हैं हम लोग Bleach universe versus Jujutsu Kaisen universe के बारे में। अब देखो, ये दोनों ही एनिमे बहुत ही कमाल के हैं, दोनों के मांगा बहुत ही कमाल के हैं, दोनों की एंडिंग बहुत ही घटिया हुई थी। बट जहां bleach के राइटर ने नॉवेल्स रिलीज करके बहुत सारी चीजें रिवील करके फैंस के डाउट क्लियर किए और आने वाले नेक्स्ट आर्क का मांगा चैप्टर डाल के फैंस के उम्मीद को जिंदा भी रखा, तो वहीं पर जो दूसरा मांगा है jjk का, उसका एंडिंग फिलहाल हगने वाला है। जिस तरीके से लेटेस्ट चैप्टर आया है, भाई फैंस बहुत ज्यादा डिसअपॉइंटेड हो गए हैं कि आखिर ऐसा कैसे हो रहा है। लेकिन जो हो रहा है उस चीज को टाला नहीं जा सकता, because ये खुद राइटर लिख रहा है। सबसे बड़ी बात, एंडिंग के ऊपर मैंने वीडियो बना के रखा है, मुझे बहुत ज्यादा डिसअपॉइंटेड फील हुआ सुकुना जिस तरीके से हारा एंड हारने के बाद पता नहीं राइटर किस तरीके से उन चीजों को सॉर्ट आउट करेंगे बस आने वाले तीन चैप्टर्स के अंदर, because jujutsu kaisan सिर्फ तीन चैप्टर के अंदर खत्म हो रहा है। कल जब मैं इंस्टाग्राम या यूट्यूब पे स्क्रॉल कर रहा था एंड मैं जब वीडियोस वगैरह देखता हूँ, चाहे वो jujutsu kaisan हो या फिर bleach के वीडियोस हो, उन सब के नीचे मैं एक चीज कॉमन पाता हूँ, खासकर jujutsu kaisan के फैंस के तरफ से, क्योंकि bleach फैंस ज्यादा उंगली नहीं करते किसी को, वो चुपचाप शांति से रहते हैं, उनका अपने आप में इंजॉयमेंट चलता रहता है। उनको आइजन का नाम सुना तो उनको ऑर्गेजम आ जाता है और आइजन के ऊपर ही बात करते करते वो लोग अपनी पूरी जिंदगी काट सकते हैं। लेकिन एक बात जो सच्चाई है वो ये है कि कहीं ना कहीं jujutsu kaisan bleach fans से थोड़ा बहुत चिढ़ता है। मैं सबकी बात नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि बहुत सारे ऐसे फैंस हैं जो बहुत ज्यादा अच्छे हैं, लेकिन कुछ एक मात्रा में फैंस की तादाद है जिन्हें उस एनिमे से दिक्कत है जिससे उनका फेवरेट एनिमे इंस्पायर होकर के बना है। मुझे jujutsu kaisan फैन बहुत ज्यादा पसंद हुआ करते थे पहले के टाइम पे, because वो लोग किसी और फैन से ज्यादा झगड़ा वगड़ा नहीं करते थे, वो लोग आपस में ही झगड़ा करते रहते थे, लाइक गोजो ज्यादा पावरफुल है या सुकुना ज्यादा पावरफुल। उनका ये लफड़ा शायद jujutsu kaisan पूरा खत्म हो जाए उसके बाद भी चलता रहेगा, लेकिन जब ये लफड़ा खत्म हो चुका है बट इन लोगों ने एक नया लफड़ा पाल लिया है, नया कंट्रोवर्सी करने का, जो कि युगो युगो तक अब फिर से चलता जाएगा। मुझे ऐसा फील आता है because मैं ये चीज देख रहा हूँ, उन्हें जबरदस्ती का दूसरे एनिमे के कैरेक्टर के साथ भिड़ाना रहता है। क्या मादरा गोजो को हरा सकता है? क्या मादरा सुकुना को हरा सकता है? क्या तुम्हारा ये कैरेक्टर गोजो के इन्फिनिटी पे हमला कर सकता है? क्या गोजो को डैमेज पहुंचा सकता है? सच बताओ तो ये वही लोग होते हैं जिन लोगों ने jujutsu kaisan छोड़ के और कोई भी एनिमे नहीं देखा है और jujutsu kaisan को भी उस तरीके से देखा है जहां पर उनको सर पैर कुछ नहीं पता है। वहीं अगर मैं बात करूं jujutsu kaisan के मैच्योर ऑडियंस की, तो वो बहुत कम मात्रा में है, बट मुझे वो मैच्योर ऑडियंस बहुत ज्यादा पसंद है। लेकिन जब तुम एक ऐसे एनिमे की बात करते हो और उसका फैंडम उस ऐसे एनिमे के कैरेक्टर को लेके दूसरे एनिमे के फैंडम के साथ झगड़ा लड़ता है, वो मुझे बर्दाश्त नहीं होता जिस एनिमे का जो कैरेक्टर है वो एक कंट्री लेवल थ्रेट भी नहीं है। शायद तुम्हें लग सकता है मैं कुछ ज्यादा ही jujutsu kaisan को लपेट रहा हूँ। एक्चुअली मैं jujutsu kaisan को नहीं लपेट रहा हूँ, एक्चुअली मैं उन फैंस के डाउट क्लियर कर रहा हूँ जिन्होंने ये सच में यार वहम पाल लिया है कि उसका वो jujutsu kaisan का फेवरेट कैरेक्टर किसी भी एनिमे वर्स के कैरेक्टर को हरा सकता है। हालांकि दूसरे एनिमे के कैरेक्टर के साथ भिड़ाना ये सबसे चुतियाप होता है और मैं इस चीज को सबसे चुतियाप समझता था, लेकिन इन चीजों ने मुझे ना सबसे ज्यादा इन दिनों इरिटेट किया है और इस वजह से एक तरह से मैं यहाँ पे अपनी भड़ास निकाल रहा हूँ। अब उस कंपैरिजन पे आएंगे, लेकिन सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं यार ये कंपैरिजन, ये लफड़ा, कंट्रोवर्सी टाइप ये जो चीजें चल रही है, आखिर ये स्टार्ट कैसे करके हुई। दरअसल पहले जब jujutsu kaisan आया था ना, वो इतना ज्यादा पॉपुलर नहीं था, लेकिन जब वो पॉपुलर होना शुरू किया भाई वो वर्ल्ड वाइड छा गया। एक ऐसा कैरेक्टर बताओ जो मेन कैरेक्टर नहीं है लेकिन उसकी डेथ पे लोगों ने अंतिम संस्कार करना चालू कर दिया। वो उस एनिमे की पॉपुलैरिटी को दिखाता है, जो कि मुझे बहुत अच्छा लगा था। हालांकि वो थोड़ा इमेच्योर टाइप था, लेकिन यार वो कैरेक्टर उनके दिल में बस गया था। बट जब jujutsu kaisan एंड होने के कगार पे आया और फिर जब लोगों को ये पता चलता है तुम्हारा ये जो फेवरेट एनिमे है वो एक्चुअली में bleach नाम की, जो कि बिग थ्री वर्ल्ड के टॉप पॉपुलर मांगास में से एक, उससे एक इंस्पिरेशन लिया हुआ सीरीज है, या हमारे भाषा में कहें तो उसका कॉपी है। बहुत सारी चीजें तुमको कॉपी हुई नजर आएंगी, बट इसे हम इंस्पिरेशन कहेंगे क्योंकि यार जिस तरीके से अडेप्ट किया है उस चीज को, डोमेन एक्सपेंशन को, वो मुझे बहुत पसंद आता है, खास करके jujutsu kaisan का जो पावर सिस्टम है। बट जैसा कि मैं कह रहा था, दोबारा से उन फैंस पे आते हैं जिन लोगों को ये चिढ़ मच जाती है ये सुन करके कि आखिर उनका फेवरेट कैरेक्टर bleach से इंस्पायर होकर के बनाया गया है, और वहां पर ये लोग ये लेकर के आ जाते हैं कि bleach से ये लाख गुना अच्छी है, bleach से ये बहुत बढ़िया है, bleach बोरिंग है, ये है वो है। उस वक्त मेरा दिमाग खराब हो जाता है। ये बहुत ही घटिया चीज है because तुम्हारा जो फेवरेट एनिमे है वो उसी से इंस्पायर होकर के बना है, तुम उससे कंपेयर कैसे कर सकते हो। उस जमाने में लंबी सीरीजें ज्यादा चला करती थी, आज के समय में लोगों के पास उतना टाइम नहीं है, वो लोग उन सीरीजों को हाथ लगाने से डरते हैं जिनका सीरीज बहुत लंबा हुआ करता है, और ये कह करके उसको डाउन करने की कोशिश करता है वो भी बिना देखे, ये सबसे बकवास चीज है। खैर इतना सब कुछ जो मैंने भाषण दिया वो तो भाई फालतू का ही बकवास किया ऐसा मेरे को लगता है। मेन चीज पे आते हैं जो कि है वहां का पावर लेवल, या फिर आखिर इन दोनों यूनिवर्स के कैरेक्टर्स में कौन ज्यादा पावरफुल है। सबसे पहली बात, bleach के जो कैरेक्टर्स हैं वो लिटरली गॉड है, वो सिनेगामी से, सिनेगामी का मतलब नहीं पता तो जाके गूगल में सर्च कर लेना, पर फिलहाल के लिए जान लो वो डेथ गॉड है, और गॉड होने के वजह से नॉर्मल ह्यूमन उसको नहीं देख पाते हैं। जो कर्स स्पिरिट को मारते हैं वो जुजुत्सु सॉर्सरर्स हैं, लेकिन जो bleach कॉन्सेप्ट लेके आता है ना होलोस को मारने वाला, एक्चुअली में सिनेगामिस कभी भी होलोस को मारते नहीं है, वो उनके सोल्स को प्यूरिफाई करते हैं और उन्हें दोबारा सोल सोसाइटी भेज देते हैं। जैसे तुम्हारे कपड़े में दाग लग जाता है, गंदा हो जाता है, तो उसको धोया जाता है ना, और धो करके साफ करके सुखाया जाता है ताकि उसको तुम दोबारा पहन सको। bleach के जितने भी सिनेगामीस है ये वही करते हैं होलोस के साथ, और उसके बाद दोबारा वो पुनर्जन्म वाला कॉन्सेप्ट चलता है और ये साइकिल चलता रहता है। वही जो जुजुत्सु सॉर्सरर्स है वो उनको मार देते हैं, और ये बुरे आत्माओं को मारना एक तरह से गलत नहीं है, लेकिन लोगों की जान बचाने के लिए मारते हैं। लेकिन यहाँ पर जब एंट्री होती है ना सुकुना की, भाई ये एक ऐसा कर्स स्पिरिट है जो हजार साल पहले किंग ऑफ कर्सेस था, जो कि मेरे हिसाब से jujutsu kaisan Universe का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट कैरेक्टर है। और हाँ, अगर तुमको गोजो लगता है तो वो बात अलग है, सुकुना एंड गोजो दोनों ही अपने यूनिवर्स के स्ट्रॉन्गेस्ट बीइंग है। इन दोनों की जब लड़ाई होती है ना भाई, सामने शायद दूसरा कोई कैरेक्टर खड़ा भी नहीं हो सकता इनके सामने, और वन बी वन में शायद इन दोनों को कोई ही हरा सके उसके यूनिवर्स में, because ये दोनों बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग है। बट जब bleach यूनिवर्स की आती है, पहले बात तो वो सब डेथ गॉड है, एंड गॉड होने की वजह से ये बहुत ज्यादा स्ट्रांग भी है। और bleach यूनिवर्स का जो पावर सिस्टम है, गॉड होने के चलते एक नेक्स्ट लेवल पे चला जाता है। वहीं जो jujutsu kaisan का जो पावर है वो उतना भी ऊपर नहीं जाता, वो नॉर्मल एक सिटी लेवल तक ही रह पाता है। एग्जाम्पल के तौर पे कहूँ, अगर तुम jjk का मांगा फॉलो कर रहे हो या फिर जितना भी तुमने देखा है, जितना कुछ भी तबाही चला है, लड़ाइयां चली है, लोग मरे हैं, जो कुछ भी हो रहा है, क्या इससे अब तक पूरा का पूरा जापान पे फर्क पड़ा है? नहीं, जापान के एक शहर, सिटी वो तक डिस्ट्रॉय हुए हैं। अगर मैं इसको अर्थ से कंपेयर करूं, अर्थ के इस अर्थ में सेवन कॉन्टिनेंट है, बाकी वाटर है, एंड सेवन कॉन्टिनेंट में से एक टापू है और वो एक छोटा सा देश है जहां के एक छोटे से शहर में इतना बड़ा लड़ाई चल रहा है। वही जब मैं bleach की बात करता हूं तो bleach के कैप्टन जब कदम रखते हैं ना भाई, उनका स्पिरिचुअल प्रेशर ही काफी है एक तरह से एक देश को उड़ाने के लिए। bleach यूनिवर्स में जो वर्ल्ड है और सोल किंग है उसके बारे में मैंने बहुत अच्छे से बात किया है मेरे इस वाले bleach वीडियो पे, ज्यादा दिन नहीं हुए डाले हुए, जाके देख सकते हो, तुमको बहुत अच्छे से समझ में आएगा bleach यूनिवर्स क्या है, कैसा है, यहाँ का पावर लेवल क्या है। हालांकि और भी वीडियोस बनाने हैं जिससे तुम्हारा डाउट क्लियर हो सके, बट फिलहाल के लिए इतना समझ लो कि bleach के जितने भी कैप्टन्स हैं वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग है। भाई सुकुना उस यूनिवर्स का सबसे पावरफुल कैरेक्टर होते हुए भी वो एक अर्थ को तक पूरी तरीके से खाली नहीं कर सकता। वहीं अगर मैं बात करूं bleach यूनिवर्स के कैरेक्टर की, अगर वो आ जाए अपनी में, अगर वो अपना स्पिरिचुअल प्रेशर ही रिलीज कर देना, स्पिरिचुअल प्रेशर क्या होता है सिंपल भाषा में बताऊं तो सिनेगामिस जो होते हैं वो अपना रिएत्सु रिलीज करते हैं या कहूँ एनर्जी रिलीज करते हैं। ये एक तरह से शक्ति प्रदर्शन के तौर पे दिखाया जाता है। जैसा jujutsu kaisan की एक मूवी आई थी, उस मूवी के अंदर जब यूता ओकोत्सु क्लास के अंदर एंटर करता है तो माकी जेनिन वो जो कर्स एनर्जी देख पाती है ना, उसी तरीके से bleach यूनिवर्स के जो कैप्टन्स होते हैं, जो कैरेक्टर्स होते हैं, वो अपना रियत्सु रिलीज करते हैं। और ये जो रियत्सु है ये बहुत ज्यादा पावरफुल होता है। अगर ये कैप्टन्स अपना रियत्सु ऐसे वाइडली रिलीज कर देना भाई, वो आसपास के एरिया के जो बीइंग्स है ना वो ऐसे ही खत्म हो जाएंगे। ये बहुत पावरफुल होते हैं। वहीं अगर मैं बात करने जाऊं यहाँ के लिटरली गॉडली बीइंग कैरेक्टर, जैसा मैंने शुरू में कहा कि जो सिनिगामिस होते हैं वो डेथ गॉड है, वो गॉड ही है, बट यहाँ पर भी एक तरह से हायरार्की लेवल पे बैठे हुए गॉड भी है। मतलब ऐसे कैरेक्टर हैं जो लिटरल ऑल माइटी है और वो बहुत पावरफुल है। वो चाहे तो अपने रियत्सु से ही उस यूनिवर्स को पूरी तरीके से तबाह कर सकते हैं। इनका पावर लेवल माप पाना ऐसे बहुत ज्यादा मुश्किल है because इनका स्पिरिचुअल प्रेशर ही बहुत ज्यादा है। जैसे मैं अगर एग्जांपल दूं तो इस सीरीज का मेन कैरेक्टर जो कि है इचिगो कुरासाकी, भाई इसका जो स्पिरिचुअल प्रेशर है ना सप्रेस फॉर्म में भी अर्थ में यार सेंस किया जा सकता है और उसको रखना भी पड़ेगा, क्योंकि अगर वो इस चीज को रिलीज कर दे पूरे तगड़े तरीके से ना भाई, उस अर्थ में रहने वाले जितने भी लिविंग बीइंग है वो सब नष्ट हो जाएंगे, वैनिश, गायब एकदम। ये वैसा ही होगा जैसा थैनोस ने चुटकी बजा के आधी दुनिया उड़ा दी थी। और इचिगो अभी तक यहाँ का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट बीइंग नहीं, इससे भी ऊपर कैरेक्टर्स हैं लाइक लॉर्ड आइजन की बात ही अलग है, और इससे भी पावरफुल कैरेक्टर है ईओस यूहावा और सोल किंग। ये दो कैरेक्टर लिटरली इस यूनिवर्स के भगवान है, जो यार हम जानते हैं ना ईश्वर क्या क्या कर सकता है, फ्यूचर चेंज कर सकता है, किसी का भी फ्यूचर लिख सकता है, सब कुछ देख सकता है। ऑल माइटी जो कहते हैं ना, ऑमनिसिएंट एंड ऑमनीपोटेंट, भाई ये दो कैरेक्टर वही हैं। और ये मैं क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि लोगों को जानना चाहिए कि bleach यूनिवर्स का पावर का जो हायरार्की है वो किस लेवल पे है। ये स्पिरिचुअल प्रेशर से यूनिवर्स उड़ाने की बात हो रही है, ऐसा समझ लो अटैक नहीं मारा है, बस अपना पावर रिलीज किया है, उसी से पूरा यूनिवर्स उड़ सकता है। ये नेक्स्ट लेवल पे यार, इनको तुम क्या उस यूनिवर्स से कंपेयर कर रहे हो जिस यूनिवर्स का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट कैरेक्टर वो एक कंट्री लेवल भी थ्रेट नहीं है। रहा बात डोमेन एक्सपेंशन का, एग्जाम्पल के तौर पे मैं सुकुना का डोमेन एक्सपेंशन लेता हूँ जो कि है मेलेवरेंट श्राइन, या फिर लो मैं गोजो सातोरू का डोमेन एक्सपेंशन। सामने वाला जो खड़ा है ना उसका स्पिरिचुअल प्रेशर ही इतना ज्यादा है ना भाई, तुम्हारा डोमेन उसको हिट ही नहीं कर पाएगा। ये इस लेवल का है ना, अगर कोई ऐसा कैरेक्टर आता है जिसका स्पिरिचुअल प्रेशर सामने वाले के स्पिरिचुअल प्रेशर से कम है और वो जाकर के उस पर अटैक करता है, भाई वो कैप्टन को कुछ नहीं होगा, उस कैरेक्टर को कुछ भी नहीं होगा। पर जो कुछ भी हो, मेरा इतना ही कहना था, मेरा यही ओपिनियन था। तुम सबका क्या मानना है मुझे कमेंट बॉक्स में राय दो। वीडियो पसंद आया लाइक मारो, चैनल पे नहीं आएगा इस चैनल को सब्सक्राइब मारो, बेल आइकन ऑन करो, जो भी करना है करो यार, लेकिन कमेंट करना मत भूलना क्योंकि मुझे कमेंट पढ़ने में मजा आता है। खैर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।